हेलो एवरीवन, SK designer में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में ब्यूटीफुल सीरा वाला प्रिंस कट ब्लाउज बनाना बताएंगे। आप पूरे वीडियो देखेंगे तो स्टेप बाय स्टेप सीख जाएंगे। चलिए हम शुरू करते हैं। तो यहाँ से पहले हमें लंबाई लेना है, उसके बाद चौड़ाई लेना है, उसके बाद शोल्डर का चौड़ाई लेना है और आर्महोल का लंबाई लेना है। अस्तर को डबल फोल्ड में रख लेना है। यहाँ पर देख लीजिए ब्लाउज का लंबाई है सोलह इंच और चौड़ाई है तेरह इंच। शोल्डर का चौड़ाई है फ्रेंड्स छह इंच, आर्महोल का लंबाई है छह इंच। अब यहाँ हमें गले पे तीन इंच पे निशान लगा लेना है फ्रेंड्स, आप अपने अनुसार लगा सकते हैं। यहाँ पर नीचे की तरफ से सात इंच पे निशान लगा लेना है फ्रेंड्स, ऊपर की तरफ से तीन इंच, नीचे की तरफ से तीन इंच सेम बराबर रहेगा और इस निशान को इस निशान से मिला लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए एक चौकट बॉक्स बन चुका है फ्रेंड्स। इस चौकट बॉक्स में हमें लगाना है पान गले पे निशान। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। अब ऊपर की तरफ से हमें तेरह इंच पे निशान लगा लेना है तीरे के लिए। तो अब यहाँ से सीधा एक लाइन खींच लेना है बराबर। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है। अब यहाँ ऊपर की तरफ से हमें एक इंच पे निशान लगा लेना है और यहाँ से हमें क्रॉस में इस तरीके से एक निशान लगा लेना है मिलाते हुए। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका है और यहाँ पर पांच इंच पे एक निशान लगा लेना है और ऊपर की तरफ से तीन इंच पे। अब हमें इस तरफ से एक इंच पे निशान लगा लेना है और इस तरफ से एक इंच, एक इंच निशान लगा लेना है। अब इस निशान को क्रॉस में मिला लेना है। और यहाँ से हमें गोलाई में शेप दे देना है। ये देख लीजिए इस तरीके से प्रिंस कट का। तो यहाँ पर देख लीजिए निशान लग चुका। अब आधे इंच इस तरफ से निशान लगा लेना है फ्रेंड्स और आधे इंच इस तरफ से बराबर देते हुए। तो यहाँ से देख लीजिए इस तरीके से मिला लेना है और यहाँ से भी इस तरीके से मिला लेना है। अगर आप ये पूरा वीडियो देखेंगे फ्रेंड्स तो बहुत ही खूबसूरत प्रिंस कट ब्लाउज बनाना सीख जाएंगे। तो अब यहाँ से मैं फ्रेंड्स जहाँ से निशान लगाया वहां से मैं कटिंग कर देना है। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है। तो यहाँ पर देख लीजिए इसका चौड़ाई है तेरह इंच, तो हमें यहाँ पर रख लेना है साढ़े ग्यारह इंच। यहाँ पर डेढ़ इंच हम कटिंग कर दिए हैं। अब हमें गले पे भी कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पर कटिंग हो चुका है। अब यहाँ से हमें कटिंग कर देना है फ्रेंड्स। एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके हम निकाल देंगे पहले इस तरफ से भी।
तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है। अब हमें यहाँ से भी कटिंग कर लेना है और इस तरफ से भी हम एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है, सेप दे देना है। ये कंप्लीट कटिंग हो चुका है। अब कपड़े को डबल फोल्ड में रख लेना है। अब कपड़े के ऊपर अच्छी तरीके से अस्तर को सेट कर लेना है। सेट करके कटिंग कर लेना है आधा इंच छोड़ते हुए अस्तर से।
बोले
और इस तरफ से भी कटिंग कर लेना है एक्स्ट्रा कपड़े को। और इस तरफ से भी हमें कटिंग करके एक्स्ट्रा कपड़े को निकाल देना है।
बोले
तो यहाँ पर देख लीजिए कटिंग हो चुका है फ्रेंड्स। अब यहाँ पर फैला लेना है कपड़े को। कपड़े के ऊपर अच्छी तरीके से अस्तर को सेट कर लेना है पिन लगा के गले पे सेट करके सिलाई लगा लेना है।
बोले
और सेम इसी तरीके से इस तरफ से भी सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स। सिलाई लग चुका है। एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है और गले पे छोटे छोटे कट लगा लेना है।
बोलता है ना बोले
अब इसे हमें पलटी कर लेना है। कपड़े को ऊपर की तरफ से ले लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए पलटी हो चुका है। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके गले पे हमें सिलाई लगा लेना है।
बोले अरे खोल अरे खोल तनी सा खोल ना अरे तनी छोड़ वाला
तो सेम इसी तरीके से इस तरफ भी हमें सिलाई लगा लेना है।
और खोल तो सही है।
तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। अब इसे उल्टा रख लेना है। अब यहाँ पर अस्तर को अच्छी तरीके से सेट करके अस्तर के ऊपर सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स। इससे यह होता है कि आपके प्रिंस कट में सुकड़ापन नहीं आएगा, एकदम क्लीन दिखेगा। तो देख लीजिए इस तरह से चारों तरफ से सिलाई लगा लेना है।
तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है और एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। अब यहाँ पर देख लीजिए ये वाला पार्ट ले लिए, कपड़े के ऊपर अच्छी तरीके से अस्तर को सेट कर लेना है और सेट करके यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। सिलाई लग चुका है, एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। अब यहाँ पर छोटे छोटे कट लगा लेना है। इससे यह होता है कि पलटने में आपका अच्छी तरीके से पलटी हो जाएगा और एकदम मस्त दिखेगा। तो यहाँ पर देख लीजिए पलटी हो चुका है। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है। सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स। अब इसे उल्टी तरफ रख लेना है। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके चारों तरफ से सिलाई लगा लेना है अस्तर के ऊपर। तो यहाँ पर देख लीजिए सेम इसी तरीके से दोनों पार्ट हम बना लिए हैं। अब इसमें हम ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ ये देख लीजिए इस तरीके से हमें ज्वाइंट कर लेना है। अच्छी तरीके से सेट करते हुए आधा इंच पकड़ते जाना है। तो यहाँ पर देख लीजिए एक तरफ से ज्वाइंट हो चुका है और यहाँ पर देख लीजिए बहुत ही अच्छा कटोरी का शेप आया है फ्रेंड्स। सेम इसी तरीके से हम दोनों तरफ से ज्वाइंट कर लिए हैं। अब यहाँ पर हम तीरा का कपड़ा ले लिए अब इसके ऊपर अच्छी तरीके से अस्तर को सेट करके यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। एक और सिलाई लगा लेना है, थोड़ा टेढ़ा हो चुका था। अब इसे हमें अस्तर को पलटी कर लेना है और अस्तर के ऊपर एक सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। अब यहाँ पर इस तरीके से पलटी करके अब यहाँ पर एक सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर सिलाई लग चुका है। अब अस्तर को चारों तरफ से सिलाई लगा लेना है फ्रेंड्स और इस तरफ से भी सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है फ्रेंड्स। एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है। अब यहाँ पर गले पे अच्छी तरीके से सेट करके लेस लगा लेना है फ्रेंड्स। और यहाँ से एक प्लेट दे देना है। प्लेट्स देने से आपका क्लीन डिजाइन दिखेगा और लेस भी लुक अच्छा आएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए लेस लग चुका है फ्रेंड्स। ये पतला था तो हम एक ही लेस लगाए हैं एक ही तरफ से। अब यहाँ से मैं अच्छी तरीके से सेट करके सिलाई लगा लेना है लेस के ऊपर।
कपड़े को फैलाते जाना है और एक ही तरफ आपका कपड़ा रहना चाहिए जो अंदर की तरफ से हम फोल्ड की के फोल्ड करके सिले हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए एक तरफ से लेस लग चुका है फ्रेंड्स। सेम इसी तरीके से हमें इस तरफ से भी लेस लगा लेना है और इस पहनने के बाद बहुत ही अच्छा लुक आएगा। यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो देख लीजिए हम दोनों तरफ से लेस बैठा लिए हैं फ्रेंड्स और यहाँ हम फॉर्म की मदद से इस तरीके से आपको दिखाते हैं। पहनने के बाद बहुत ही अच्छा लगेगा। अब यहाँ पर हमें तीरा जॉइंट कर लेना है। ये देख लीजिए नोखे को पहले अच्छी तरीके से रख लेना है। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से सेट करके हमें सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर एक तरफ से लग चुका है तो हम इसी धागे को डबल करते हुए इस तरफ से फिर लगा लेंगे। अब यहाँ पर भी अच्छी तरीके से सेट करके शेप देते हुए सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए लेस लग चुका है, सॉरी यहाँ पर सिलाई लग चुका है और यहाँ से एक और सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई कंप्लीट तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। अब यहाँ से हमें एक और सिलाई लगा लेना है तीरे के ऊपर से। इस सिलाई से आपका तीरा बैठ जाता है और दिखने में बहुत खूबसूरत लगता है, डबल सिलाई लगता है तब। देख लीजिए एक सिंगल सिलाई लग चुका है। अब हमें एक और सिलाई लगा लेना है तो डबल हो जाएगा। इससे बहुत ही खूबसूरत लगता है डबल सिलाई से। तो यहाँ पर देख लीजिए सिलाई लग चुका है। अब हमें नीचे की तरफ से लेस लगा लेना है तीरा पे, तो उससे बहुत सुंदर लगेगा। ये देख लीजिए इस तरीके से। तो यहाँ पर देख लीजिए लेस लग चुका है। नीचे की तरफ से एक्स्ट्रा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है और यहाँ पर हम फॉर्म लगा दिए हैं। अब देखिए कितना अच्छा लुक आया है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें, नए चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें। बनाने के बाद इस तरीके से आ जाएगा। Thank you.